हलो अब्रिवन असलाम अलेकुम नमस्तेश असरीकाल कुश्रामतीद आज की रेक्शन वीडियो में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों जैसे के हम सभी देख रहे हैं भारत के अंदर एक मुद्दा उठा है और वो मुद्दा खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है और उस मुद्दे को कहा जा रहा है हिजाब मुद्दा और इसी पर आज कर ये वीडियो है फेस टू फेस से ये वीडियो है डॉक्टर सयद विद्वान एहमाद सहाब का और इस वीडियो का टाइटल हे चान्नी ने दिया इस्तिफा हिजाब बवाल जैसा मैं ने पहले भी बनाया था तू डाल डाल में पात पात खेला जा रहा है परतम दृष्टिया नहीं बलकि साफ नजर आ रहा है कि इस विवाद को अब बढ़ाया जा रहा है बहुत क्लोजली इस विवाद को मैं फॉलो जब कर रहा हूं तो क्या गटनाए सामने आ रही है बहुत क्लोजली जब ने स्टीफा दे दिया क्योंकि उन से गेट पर बुर्खा उतारने को बोला गया इधर पंद्रा लड़कियों पर मुकदमा हो गया किसका प्री इनिविस्टी यानी 11.10 की जो हाई कोट के आर्डर के बाद भी क्लास में स्कूल में बुर्खा पहन कर गुसना चा रही थी और उ मैयर लगोर्मेंट जिस्की भी हो वी जैपी गोर्मेंट नी वह महारस्टवा गोर्मेंट होती है उसके टाइम पर जो भवन नमा बना बना था उसका नाम था उर्दू भवन एक-डो दिश्वरकियों बहुत देखार किंभ उसका नाम साफ कर्वाया गया जिसससे बज़नक किया यह कहते हुए कि तिलक दक्षण भारत की संस्कृति है ना कि इसका कोई धर्म से लेना देना है अब इस सारी घटनाओं को जब हम अराम से इन पर नजर डालते हैं तो क्या नजर आता है कि आप हाई कोट जाते हैं गौर्मिंट के एक आदेश के विरोध में आप मतलम साफ तौर पर हिजाब पक्ष मुस्लिम पक्ष कि आप हाई कोट पर वरोसा करते हैं हाई कोट की सिंगल बेंच आपको इंटरिम रिलीव देने से मना कर देती है यानि आपको इस बात की अनुमती नहीं देती कि आप हिजाब पहन कर प्री यूवर्श्टी फिर से बता रहा हूं प्री यूवर्श्टी यानि 11 और 12 में जाएं मैटर जाता है थी जजज बेंच को और थी जज आप हिजाब पहन कर स्कूल प्री यूवर्श्टी 11 और 12 नहीं जा सकते हैं हमीं खुद जाते हैं हाई कोट और हमीं हाई कोट का कंटेंड करते हुए कंटेंड करते हुए जाते हैं प्री यूवर्श्टी के स्कूल सर से हिजाब पहन कर जो हाई कोट ने जिस पर रोक लगा रखी थी ये है सीन वन सीन टू साफ साफ हाई कोट में जो डिसकशन हो रहा है मैंने पहले वीडियो में भी बोला था अगर हिजाब ड्रेस अगर किसी स्कूल में कॉलेज में इस्टूशन में ड्रेस कोड नहीं है तो चड़िये बुर्खे को तो तब भी कोई अगर अब्जे कोड था इसी लिए बाद यूनिफॉर्म और यूनिफॉर्माइटी और इक्वैटी की हो रही थी तो एक तरफ जहां लडाई ये प्यू की थी यानि प्री यूनिस्टी की थी एक टीचर इस्तीफा देती है इस बात पर कि उसको गेट पर रोक कर बींग अ टीचर उससे कहा आगे आप अपना बुर्खा उतारिए हाई कोड डिसकस कर रहा है प्री यूनिस्टी को करनाटका गॉर्मेंट के हाईर एजूकेशन के मिनिस्टर बार बार इस पष्ट कर रहे हैं कि ये जो भी विवाद है जो भी बवाल है जो भी हाई कोड का ओर्डर है ये को देखते हुए है यानि प्री यूनिस्टी को अब एक तरफ जहां लड़कियां हाई कोड का कंटेंट करके रोक के बाद भी जिद में ग्यारवी और बारवी क्लास की लड़कियां स्कूल में घुसने की जिद कर रही है और उनकी कहा सुनी हो रही है और मुकदमा लिका ज नहीं आती है जो शुरू से हम लोग लेके चलने हैं बच्चों के लिए यूनिफॉर्म स्कूल में यूनिफॉर्म उनके भी हिजाब उतरवाई जाते हैं और बुर्खा होता है जब की करनाटका का हैर एजूकेशन मिनिस्टर कह रहा है कि ऐसा कोई सरकुलर नहीं है कि फैक कौन इसे हवा दे रहा है आरोप हम इसमारे नहीं लगा सकते संबंदिस सरकार पर क्योंकि उसका मंतरी स्वेम ऑन बोर्ड आकर इन पबलिक डुमेन ये बोला है कि ये चीज़ गलत है क्यों रोका जा रहा है साफ नज़र आता है कि किसी इस तर पर इस चीज़ को और बिगा मतरी की बात है कि ये संपरदाइकता स्कूल कॉलेज यानि ग्यारवी और बारवी और जब ग्यारवी और बारवी है और उसी स्कूल का विवाद है तो वहां दस्वी भी होगा नभी भी होगा आट्वी भी होगा ये विवाद ये संपरदाइकता का जहर वहां तक फैल गया है और रुकने का नाम नहीं ले रहा है सोच ये सोच ये क्या होगा अगर मान लीजे हाई कोट की थ्री जजजबेंच ये एक डारिक्शन देती है कि कोई भी रिलिजियस सिंबलिजम हम स्कूल में नहीं पहन सकते या कैरी कर सकते या दिखा सकते दूसरा एक और्डर ये आ सकत है कि ओनरबल हाई कोट ये फैसला दे कि हिजब मुसलिम कल्चर का इसलामिक कल्चर का इंटीग्रल पार्ट नहीं है एसे नमाज रोजाज मान दीजे ये औरडर अगर आता है तो इसका असर एक बार एक हाई कोट ने अगर बोल दिया कि हिजब एसेंशियल पार्ट मुसलिम औरत के ड्रेसिंग का नहीं है तो इसका असर करनाट का तक नहीं रुखेगा इसका असर पूरे भारत में नजर आएगा क्योंकि फिर पूरे भारत में सिर्फ स्कूल में ही नहीं क्योंकि और्डर क्या आया एसेंशल पार्ट नहीं है मैटर स्कूल ड्रेस का खतम हो गया स्कू तो सब पर लागू कर सकता है पैन इंडिया दूसरी चीज अगर हाई कोट का ओर्डर हिजाब के पक्ष में नहीं आता है मैं सोच सोच के परेशान हूँ कि ये लड़कियां जो हिजाब की लड़ाई लड़ाई हैं हिजाब पर बबाल मचा रखा है ये क्या मू लेकर उस स्कूल में बिना हिजाब कर वापिज जाएंगी एक मजाग का एक टॉंड का एक खिचाई का सबब बनेंगी इट माइट हैपन जहां तक मैं सोच रहा हूँ कि अगर ऑनरबल हाई कोट ने हिजाब के पक्ष में फेवर में और्डर नहीं दिया और ये कहा कि इसलाम एसेंशिल इसलाम की वोमन की ड्रेसिंग में हिजाब एसेंशिल नहीं है तो इन मास इन मास के लड़कियां अपने स्कूलों से नाम कटवाएंगी और किसी मानौर्टी इस्टिशन में जहां पर हिजाब पर्मिटिड है वहां पर जाके इमेरी और उनकी इगो कहेंगे इतनी चिन्नित होगी इतनी हार्म होगी इतना वो मज़ाग का सबब बनेंगी कि मुझे नहीं लगता कि उसमें वो उस स्कूल में जाके नॉर्मल फ्रेमवर्क आव माइन में पढ़ाई कर पाएंगी वो कहां जाएंगी मानौर्टी स्कूल में पहन सकती हैं कोशिश क्या होनी चाहिए कोशिश करी चिक मंगलूर के डिप्टी कमिशनर साब ने कि वो एक मानौर्टी इस्ट्यूशन में गए क्लास टिंद के क्लास ट्वेट से नीचे उन्होंने लड़कियों को कन्विंस किया कि आप ये जो भी हाई कोड़ का ओर ये ट समाज को नुकसान पहुचा रहा है मान लीजे अब पहले मैंने आपको दो सूरत बता दी कि हिजाब के पक्षमे फिवर नहीं आता है पहला हिजाब इसेंशियल ड्रेस के लिस्स से भढ़ जाएगा जिसका असर पैन इंडिया हो सकता है दूसरा ये लड़किया फील करेंग कि इतनी लड़ाई हिजाब की हुई और आज वो बिना हिजाब के मां जा रही है तीसरी बात अगर हिजाब के फेवर में कोई भी डिजर्ट नहीं आता है तो रिलीजियस सिंबलिजम भी रोक दिया जाएगा अब जो घटना वहाँ पर हुई कि एक स्टूडिन का तिलक आते हैं अब एक स्टेज ये आएगी कि लड़की मां लीजे बिना हिजाब के स्कूल में जाके बैटने लगी लेकिन दिल में बदले की भावना भी है दिल में इंसेटिड भी फील कर रही है दिल में उसको लग रहा है कि मेरे मजभ मेरी मांताओं पर ये इसका परार हुआ है एक बच्चा एक लड़का तिलक लगा के आया अब एज एज ए सेट प्रोग्राम औरकेस्टर प्रोग्राम वो लड़की उठेगी टीटर से कहेगी कि ये बच्चा तिलक लगा के आया है मैं हिजाब अपने बैग में रखके लेके आई हूँ या आप इसका तिलक साफ कर वाई ये या मैं अपना हिजाब पहन रही है या वो प्रिस्वल के पाँ जाएगी और एक कंप्लेन देगी या उसके बच्चे पैरेंट से कंप्लेन देंगे कि इस किलास में इस दिन चार बच्चे तिलक लगा के आए थे उनको भी रोका जाए एंड में क्या होगा भले तिल कुल के अंदर एक लॉइन ओर्डर प्रॉब्लम क्रियेट हो रही है असान भाशा में हिंदू बच्चों और मुस्लिम बच्चों के बीच में मार्पीट हो रही है और रॉइट की दंगे और फिजात की स्थिपी बनी हुई है आखरी बात मान लीजे कि ऑनरबल हाई कोट का एक सुनामी आएगी और पूरा स्कूल भगवे और इससे पट जाएगा पहले मैंने वीडियो में बोला था कि ओर्डर हिजाब के पक्ष में आए तो हिंदुस्तान हारेगा पहले मैंने बोला था कि ओर्डर हिजाब के खिलाफ आए तो भी हिंदुस्तान आरेगा अब सोस क कि बात है हम लोग एक परिवार के हैं और हमारा कोई भी मसला आपस में हम नहीं सुटा पाते हैं और हर मसला कोड जाता है और वहां पर खास तोर से एक वर्क को या एक पक्ष को शर्मिंदगी उठानी होती है I wish I will post this video to few of my people who are known to me in Delhi who are associated with BJP and other parties मैं कोशिच करूँगा उनको भेजू और उनसे request करूँ कि ये matter students का matter करनाटका गौर्मेंट को करनाटका की Muslim Council को Education Council को वहां के Intellectuals को Civil Society को वहां के Government को मैं request करूँगा कि वहां के जुत्रे भी Intellectuals हैं, Academicians हैं, वहां के Islamic Council हैं, Religious Council हैं, Senior Schools के Principals हैं, उनका एक Body बननी चाहिए और वो बैट कर इस पर एक Unanimous Decision ले, Compromise Decision ले, थोड़ा कोई दो कदम चले, थोड़ा कोई एक कदम चले, ये matter इस भी ये matter आएगा, इस से education हारेगी, बच्चों के बीच में आपसी भाईचारा और understanding हारेगी, और कुल मिलाके भारत आएगा, आर सोसाइटी शुड़ कम फावरड, और इस तू डाल डाल मैं पात पात तू शेर नी तू फलाना, इस किस्टे को खतम करें, इस को mellow down करें, और भारत में ना देखने को मिले, क्योंकि अगर ये देखने को मिला, तो इसका मतलब ये होगा, संपरदायक था, एक स्तर और नीचे गर गई, या यूं कहें, एक स्तर गंदगी में और उपर बढ़ गई, ये संपरदायक था, हमारी 10th, 11th, 12th के बच्चों में, officially आ जाएगी, जिसको हम चाते हुए भी, कभी खतब निकर पाएंगे, और आने वाली पूरी एक जनरेशन को, हम इसी स्टेज से, इस नेस्टेज से, संपरदायक और कम्रल कर देंगे, जैहन बंदे मातलब, खुदा, बहुत अच्छा वीडियो, और काफी कड़वी, सच्चाई, इस तरह का संपरदायकता का भाव, इस तरह से एक दूसरे में ये हिंदू-मुस्लिम जो हो गया ना, ये बहुत गलत हो गया, और ये एक कही न कहीं मैंने कम्यूनिटी पोस्ट पे ये एक, मैंने लिखी दी कुछ लाइन्स के ये एक अना का मसला बन गया, घर का किस्सा, घ जो तमाम स्टूडेंट्स थे, एक जो लड़के थे, उन्होंने कहा, जै शुरी राम और जो लड़की मुस्कान थी, उसने कहा, लाव अकबर, क्या इन दोनों ही पक्ष ने जै हिंद, बन्दे मातरम के नारे लगाएं, और कमाल की बात तो ये है कि उस बात पर स्टूडें पाबंदी नहीं है, वो स्कूल का एक मसला था, उसे वहीं सुलजना था, और वो मसला अगर कोट तक भी गया तो वहां तक जाना था, लेकिन कहीं कोई पाबंदी नहीं है, कहीं कोई रुकावट नहीं है, जिसको जो पहनना है, जैसा पहनना है, वो वहां पहन कर जा सकता है आ सकता है लेकिन ये देखिए हैरानी की बात है कि ये चीज जो है ये बात ये जो बवाल है ये लगतार बढ़ता ही चला जा रहा है इसे रोकने की कोशिश नहीं की जा रही है जो भी पक्ष जीते जो भी पक्ष हारे जो भी फैसला आए देखिए सम्विधान का हम सब को हैतर कि जो वहाँ पर इस तरह पर घो वहां पर कमिशनर हैं इस ऑफीसर हैं उन्हें अपनी तरह से घुटी ठी पहल जा रहाँ बहुत अच्चा है अब देखिए हमारे मुल्क दो किसी को कोई कही मना ही नहीं जिसको जहाँ जो पहन के जाना है वो जатा है लेकिन अभी कुछ ऐसा दिखाया जा रहा है कुछ ऐसा ये जो पूरा विवाद है वो बढ़ता जा रहा है कि जहां पर रोक टोक नहीं थी वहां पर से भी ऐसी वीडियो जा रही है कि वहां पर भी हिजाब उतरवाए जा रही है और कई जगा तो ऐसा हुआ है कि मतलब इतनी अनुमती थी कि कॉलिज के अंदर तक बुर्का पैनके जाते थे और पिर उसके बाद वहाँ पर ग्लास में जाने से पहले बुरके और अबाय को उतार दिया जाता था लेकिन अभी कई जगा से इस तरह की जो वीडियो जाई है सामने तो ये कही ना कही एक बहुत बड़ा अना का मसला है एक बहुत बड़ा जिसे कहते ना कि हमारे गुरूर का मसला बन गया वो स्टूडेंट से जुड़ा हुआ एक मुद्दा था जिसको बहुत जादा एक हवा दे दी गई और ये एक पूरा प्रोपगेंडा है ये एक पॉलिटिकल प्रोपगेंडा है आप मानिये या ना मानिये और जिस तेजी से इस पूरे मसले के अंदर आप देखिए खालिस्तान कुदा पाकिस्तान कुदा तालिबान कुदा भारत के अंदर से भारत विरोधी जितने भी संस्था हैं वो कुदे कि मिनिस्टर कह रहे हैं कि हमने कहीं कोई रोक नहीं लगाई है, किसी को भी हिजाब या बुरके पर रोक नहीं लगाई है, वो एक स्कूल का मसला था, लेकिन लगतार इस तरह से हो रहा है कि मसले को और बढ़ाया जा रहा है, विवात को और बढ़ाया जा रहा है, तो ये बह कही उसको चोट पहुचेगी और जो एक खुबसूरती है उसको एक जटका भी लगेगा एक कही न कहीं एक ये दुख की बात है कि स्टूडेंस में इस तरह से संपरदाइक्ता का जहर घुला कि मजभी नारे लगाने पर उन्हें शेय दी जा रही है कि वह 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 तुमने आर्मिक भाव आ रहा है कि मतलब ये चीज ठीक नहीं होती है किसी भी चीज की किसी भी भाव की किसी भी जजबे की जब अती हो जाती है ना तो वह बहुत बड़ा परिशानी का सबब बनती है वह अभी हम देख रहे हैं जैते कि स्टूडेंस के बीच में ये चीज बना सकें तो आपको भी बहुत इत्मिनान से सोचना होगा कि इसे अना का मसला ना बनाकर आपस में बैट कर सोच समझ कर अपने बड़ों से सीखिए उनसे समझिए रिजवान सहब को जो सुन रहे हैं और जो इस्थानी इस तरपर जो संस्थाएं हैं वो पूरी कोशिश करे और जो ये इतना उलज रहा है ये पूरा विवाद ये खतम होना चाहिए और फैसला जो भी आए कोट का उसका हम सब को सम्मान करना चाहिए ना कि उसे एक अना का मसला बनाकर इस मुझे कमेंट सक्शन में जरूर बताईएगा और बहुत अफसोस होता है मुझे भी ये जिस भी धर्म में जिस भी जिसमें भी आप बिलीव करते हैं वो आपका परसनल होना चाहिए लेकिन वो घरों से बाहर निकल चुका है तो वो मंदिर मस्जिद तक रहना चाहिए था लेकिन नहीं वो सब सड़कों पर आते आते हैं अब वो स्कूल तक हमारे स्टूडंस तक बच्चों तक पहुच गया ये बहुत गलत हुआ ये नहीं होना चाहिए था खर दोस्तों आपकी जो भी राय हो मुझे कमेंट सक्षिं में जरूर बताईएगा फिर मिलूंगे एक नई वीडियो के साथ रिजवान सहाब के बहुत मश्वरे जो बहुत अच्छे हैं और इस झाल